नमस्कार, आप देख रहे हैं MP news, आपके साथ मैं हूं नम्रता बुंदेला। इस वक्त पूरे देश में लोकसभा चुनाव 2019 का सियासी रण अपने चरम पर है। पूरे देश में राजनीतिक पार्टियों के दिग्गज नेता, स्टार प्रचारक देश में जगह-जगह घूमकर जनसभा को संबोधित कर रहे हैं, रैलियां कर रहे हैं और इसी तरह वे अपनी पार्टियों का प्रचार प्रसार कर रहे हैं। पूरे शबाब पर इस वक्त पूरे देश में प्रचार प्रसार जारी है। और वहीं अगर हम अभिनेताओं की बात करें, फिल्मी सितारों की बात करें, तो इस वक्त राजनीति के गलियारों में फिल्मी सितारों की एंट्री आम बात हो गई है। लगातार एक के बाद एक फिल्मी सितारे, अभिनेता राजनीतिक गलियारों में इस वक्त नजर आ रहे हैं। और इस वक्त अगर हम बात करें सनी देओल की, अभिनेता सनी देओल, जी हां, उनसे कल शाम बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह ने पुणे के एयरपोर्ट में मुलाकात की है और कहा जा रहा है कि करीब 5 से 10 मिनट तक ये मुलाकात चली है और इसके साथ ही एयरपोर्ट के लाउंज में ये मुलाकात की गई है और उसके बाद राजनीतिक गलियारों में चर्चाओं का बाजार गर्म हो गया। कहा जा रहा है कि अभिनेता सनी देओल को बीजेपी चंडीगढ़ या अमृतसर से चुनावी मैदान में उतार सकती है और इसके साथ ही चर्चाओं का बाजार गर्म हो गया। आपको बता दें कि देओल परिवार से हेमा मालिनी मथुरा लोकसभा सीट से प्रत्याशी हैं और वे वर्तमान में लोकसभा सांसद भी हैं और इसके साथ हेमा मालिनी राज्यसभा सांसद भी रह चुके हैं और उनके समर्थन में अभिनेता और हीमेन कहे जाने वाले धर्मेंद्र भी प्रचार प्रसार में लगे हुए हैं। वहीं अगर हम सनी देओल के पिता धर्मेंद्र की बात करें तो वो भी सन 2004 में राजस्थान के बीकानेर सीट से चुनाव लड़ चुके हैं और इसके साथ ही उन्होंने सन 2004 में जब बीजेपी के सीट पर चुनाव लड़ा था, बीजेपी की टिकट पर चुनाव लड़ा था राजस्थान की बीकानेर सीट पर, तो उन्होंने जीत भी दर्ज कराई थी। धर्मेंद्र, हेमा मालिनी तो पहले से ही राजनीतिक गलियारों में नजर आ चुके हैं, लेकिन अब वहीं चर्चा जारी हो चुकी है अभिनेता सनी देओल को लेकर, क्योंकि बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह ने उनसे मुलाकात की और इसके साथ ही राजनीतिक गलियारों में चर्चाओं का बाजार गर्म हो गया कि सनी देओल को पंजाब से बड़े चेहरे के रूप में पेश कर सकती है बीजेपी। और कौन-कौन से अभिनेता अब राजनीति के गलियारों में एंट्री करने वाले हैं, ये सारी ताजा तस्वीरें लोकसभा चुनाव 2019 से जुड़ी सारी ताजा तस्वीरें हम आप तक लगातार पहुंचाते रहेंगे। ताजा तरीन खबरों के लिए आप बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए MP news. नमस्कार।